देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में एक और जरजर इमारत हाथसे का कारण बनी है मुंबई के डोंगरी में 117 साल पुरानी तीन मंजिला इमारत गुरुवार सुबर ढह गई मुंबई में बारिश और जल भराव की समस्याओं के बीच ये हाथसा हुआ है हाथसा दक्षिन मुंबई के डोंगरी इलाके में जे जे फलाई ओवर के पास हुआ मुंबई बिल्डिंग हाथसे में बड़ा खुलासा हुआ है कहा जा रहा है कि पुन निर्मान स्कीम के तहट इस बिल्डिंग का चैन हो गया था जिसके बाद बिल्डिंग को खाली कराया जा रहा था लेकिन चौथी मंजिल पर अभी भी चार परिवार रह रहे थे इसके अलावा ग्राउन फ्लोर पर भी कैटरिंग यूनिट के कुछ लोग रह रहे थे जिस वक्त बिल्डिंग गिरी तो ये ग्राउन फ्लोर पर ही सो रहे थे वही माराष्ट के मुख्यमंत्री देवेंद्र फड़नवीस ने भी मोके का दोरा किया भारी बारिश के बाद मुंबई में जरजर इमारतों का खत्रा मन्रा रहा है मुंबई में ऐसी सैकडों इमारते हैं जिने BMC ने खतरनाग घोशित किया है इससे पहले 26 जुलाई को घाट कॉपर में चार मन्जिल इमारत गिरने से 17 लोगों की मौध हो गई थी इस इमारत में करीब 12 परिवार रहते थे ये इमारत BMC के खतरनाग इमारतों की सूची में शामिल थी Bureau Report, APN